दोस्तों आज इस वीडियो में ना मैं आपका भाई आपको आज ऐसा कुछ बताने वाला हूँ जो आपको यूट्यूब पर किसी भी व्यक्ति ने आज तक दोस्तों बिल्कुल भी नहीं बताया होगा। क्योंकि दोस्तों सब लोग ना अपनी मन की बात बताते हैं कि ऐसा होता है वैसा होता है, पर रियल अनुभव रियल एक्सपीरियंस कोई भी शेयर नहीं करता। पर दोस्तों आज इस वीडियो में ना मैं आपको बताने वाला हूँ कि जब भी आप किसी भी औरत के साथ बात करते हो, वो औरत चाहे कितनी भी एज की हो, मतलब 30 साल, 35 साल, 40 साल, 50 साल एक्सेट्रा एक्सेट्रा, उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। जब आप उस औरत के साथ बात करते हो और बातों ही बातों में अगर वह औरत यह तीन हरकतें करती है तो उसका मतलब ऐसा ही होता है कि वह औरत ना दोस्तों आपको 101 टक्का पसंद करती है। मतलब फॉर एग्जाम्पल आप और वो औरत ना दोनों एक साथ बात कर रहे हो और बात करते करते ना अगर वह औरत यह तीन हरकतें करती है, यह तीन काम करती है, तो उसका मतलब ऐसा होता है कि वह औरत ना आपको पसंद करती है। तो दोस्तों इसका मतलब ऐसा होता है, क्योंकि दोस्तों ये जो बातें हैं ना वो आपको कोई भी व्यक्ति नहीं बताएगा, क्योंकि मतलब जो व्यक्ति बताते हैं ना आपको कि ऐसा होता है वैसा होता है, उन्होंने भी कभी किसी औरत को नहीं पटाया। मैंने दोस्तों बहुत सारी औरतों को पटाया है और मैंने बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस किया है, इसके ही ऊपर दोस्तों मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ। तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को पूरा देखें। तो, तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। तो दोस्तों देखो, सबसे पहली जो हरकत है और दोस्तों कौन सी है कि अगर आप किसी भी औरत के साथ ना बातें कर रहे हो और बातें करते समय ना अगर वह औरत यह पहली हरकत करती है जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, तो उसका मतलब ऐसा ही होता है कि वह औरत ना दोस्तों आपको पसंद करती है। तो वह हरकत दोस्तों ऐसी है कि वह औरत ना दोस्तों बात करते करते आपके हाथ के ऊपर हाथ रखेगी और आपके साथ बात करेगी, या फिर आपके कंधे के ऊपर ना ऐसा सर रख के आपके साथ बात करेगी। मतलब फॉर एग्जाम्पल आप अगर किसी भी मतलब होटल में बैठे हो या फिर आप अगर किसी भी गार्डन में बैठे हो, तो वो औरत ना आपके हाथ के ऊपर हाथ रखकर बात करेगी, मतलब आपके हाथ को ऐसा पकड़कर आपके साथ बात करेगी, या फिर आपके कंधे के ऊपर ना ऐसा सर रख के आराम के साथ बात करेगी। तो ऐसा अगर आपके साथ होता है ना दोस्तों, तो उसका मतलब 100% ऐसा ही होता है कि वह औरत ना दोस्तों आपको पसंद करती है। तो दोस्तों यह हरकत आप हमेशा ध्यान में रखो। और उसके बाद दोस्तों जो दूसरी हरकत है वो दोस्तों कौन सी है कि आपकी ज़्यादा तारीफ करना और आपकी बाजू लेकर बोलना। क्या बोला मैंने? आपकी ज़्यादा तारीफ करना और आपकी बाजू लेकर बोलना। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप ना किसी भी औरत के साथ बातचीत कर रहे हो और बातचीत करते समय ना अगर वह औरत, मतलब जो सामने वाली औरत है वो ना ज़्यादा ही आपकी तारीफ कर रही है कि आपने जो आज शर्ट पहना है ना वो आपके ऊपर बहुत ज़्यादा सूट कर रहा है, आपने जो अपने बालों को कट किया है ना वो आपकी जो स्टाइल है ना तो वो स्टाइल मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, आपका स्वभाव ना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, आप ना दिल के बहुत ज़्यादा अच्छे हो, मतलब ऐसी दोस्तों आपकी कुछ ज़्यादा ही तारीफ करती है और आपकी ना बाजू लेकर बोलती है। मतलब फॉर एग्जांपल अगर आपने उस औरत को मतलब ऐसा कुछ बताया कि ऐसा हुआ था तो मैंने ऐसा किया वैसा किया, मतलब आप अगर भले गलत भी होंगे तो तब भी ना दोस्तों वो औरत ना आपकी बाजू लेकर बोलेगी कि हाँ हाँ आपने जो किया ना वो एकदम सही था, मतलब आपकी जगह ना आप एकदम राइट हो। मतलब आपकी अगर ऐसी बाजू लेकर बोलती है ना तो उसका भी दोस्तों ऐसा ही मतलब होता है कि वह औरत ना दोस्तों आपको पसंद करती है। तो दोस्तों ये दूसरी हरकत है जो आप हमेशा ध्यान में रखो। और उसके बाद दोस्तों जो तीसरी हरकत है और दोस्तों कौन सी है दोस्तों कि बातचीत करते समय अपने पति की बुराई करना। क्या बोला मैंने? बातचीत करते समय अपने पति की बुराई करना। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर कोई भी औरत आपके साथ बातचीत कर रही है और बातचीत करते समय ना वो औरत हमेशा अपने पति की ना बुराई करती है कि जो मेरे हस्बैंड है ना वो ऐसे है वैसे है, मतलब वो जो मेरे हस्बैंड है ना वो दारू बहुत पीते हैं, मतलब अपने पति की ना बहुत ज़्यादा बुराई करती है, तो इसका भी मतलब ऐसा होता है कि वह औरत ना अपने पति से पूरी तरीके से संतुष्ट बिल्कुल भी नहीं है और वह औरत ना आपको पसंद करती है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि कोई भी औरत ना किसी भी ऐरे गहरे पुरुष के सामने अपने पति की बुराई बिल्कुल भी नहीं करती, वो उसी पुरुष के सामने अपने पति की बुराई करेगी जो पुरुष ना उसको पसंद होगा। तो दोस्तों इसको आप ध्यान में रखें कि अगर कोई भी औरत या फिर अगर कोई भी लड़की आपके साथ बातचीत करते समय अगर अपने पति की बुराई कर रही है तो उसका मतलब ऐसा ही होता है कि वह औरत ना आपको पसंद करती है। तो दोस्तों इसको आप ध्यान में रखें। तो फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। खुश रहिए और हैप्पी रहिए। Love you so much all of you.